प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने शुक्रवार को डिजिटल इंडिया के लाभारतियों से चर्चा की इस दुरान प्रधान मंत्री ने कहा कि अब देश और विदेशों का पूरा बाजार मोबाइल पर आ गया है आज लोग बिजली पानी और गैस जैसे सुईधाओं के बिलो का भुकतान चुटकियों में कर रहे हैं प्रधान मोदी ने कहा कि पिछले चार साल में हमने डिजिटल एंपॉर्मेंट के हर पहलू पर विशेज ध्यान दिया है प्रधान मोदी ने लाभरतियों से ये चर्चा नमो एप के जर्ये की पियम मोदी ने डिजिटल इंडिया को एक संकल्ब बताया और कहा कि डिजिटल इंडिया देश के सम्मानने व्यक्ति को, गरीबों को, किसानों को, युवाओं को और गावों को डिजिटल की दुनिया से जोडने का संकल्ब था उन्होंने बताए कि गाओं में पढ़ने वाले विध्यारती अब स्कूल कोलेजों में उपलफ किताबों तक ही सिमित नहीं है अब वह इंटरनेट का इस्तेमाल करके डिजिटल लाइबरेरी के जरिये भी हजारों लाखों किताबों को एकसेस कर रहे हैं पिये मोदी ने आगे कहा कि सरकारी सेवाओं को भी एप से जोड़ा जाएगा सोला सो संस्ताएं इस मुहिम में जुड़ी हैं पिछले चार सालों में देश में करें तीन लाख कॉमन सर्विस सेंटर्स खोले जा चुके हैं उन्होंने बताए कि हमारी सरकार गाओं में आप्टिकल फाइबर का नेटवर्क फिला रही है इसके जड़ी करोडों लोगों को डिजिटल साक्षर्ता से जोड़ा जाएगा पावरमेंट के हर एक पहलू पर काम किया है जाहे गाओं को फाइबर आप्टिक से जोड़ना हो करोडों लोगों को डिजिटली साक्षर करना हो सरकारी सेवाओं को मोबाइल के माद्दम से हर एक के हाथ में पहुंचाना हो इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्टिरिंग को देश में विक्सित करना हो स्टार्ट अप्स और इनोवेशन को बढ़ावा देना हो दूर दराज के खेत्रों में बीपियोस खोलने को अभियान चलाना हो ऐसे अनेक प्रकल आज पेंशन प्राप्त करने वाले हमारे बुजुर्गों को कोशों दूर खुद जाकर अपने जीवन का प्रमान नहीं देना पड़ता बल्कि वो अपने गाउं में ही कॉमन सर्विस सेंटर से पहुच करके बड़ी आसानी से काम कर सकता है देश का किसान मौसम का हाल जानना हो फसल के समन में जानकरी लेनी हो स्वाईलादी के बारे में जानकरी लेनी हो वो बड़ी आराम से आजकर प्राप्त कर रहा है लेकिन साथ ही साथ एक डिजिटल मार्केट इनाम के मांद्यम से अपने उत्पाद भी देश भर के बाजारों में वो बेच सकता है अपने एक मुबाईल फोन के मांद्यम से या CSC के सेंटर पर जाकर आज गाउं में पढ़ने वाला विद्यार थी जिर्व अपने स्कूल कालेज में उपलब्द किताबों तक सिमित नहीं है वो इंटरनेट का इस्तमाल करके डिजिटल लाइब्रेरी के जरिये लाखों किताबों को एक्सेस करता है वह अब स्कूलर्शिप की धनराशी के लिए स्कूल कॉलेज के पुरानी सिस्टिम पर निर्भर्ब नहीं है उसकी स्कूलर्शिप अब सीधा उसके बैंक खाते में आ जाती है यह सब संबव हुआ है टेकनोलोजी के माध्यों से संचार क्रांती के खागर आज से कुछ वर्ष पहले तक महानगरों से दूर छोटे शहरों कस्बों और गाउं में रहने वालों के लिए इस बात की कलपना भी मुश्किल थी कि रेलवे टिकट बिना स्टेशन पर गए हुए बिना लाइन में लगे हुए रेलवे टिकट अब बूप हो सकती है या रसोई गैस बिना लाइन में घंटों बिताएं सीधा घर तक कहुँच सकती पैक्स बिजली और पानी का भील बिना किसी सरकारी दफ्तर के चकर लगाए भी जमा हो सकती है लेकिन आज ये सब संभव है आपके जीवन से जुड़े तमाम जरूरी काम अब बस उंगली भर की दूरी पर होते हैं और ऐसा नहीं है कि कुछ चंद लोगों को ही यह उपलब्द है हर एक को उपलब्द है कि कुछ उपलब्द है